हेलो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में घोडों के बारे में जानने वाले हैं ये जानवर लगभग पूरी दुनिया में पाए जाते हैं केवल अंटाक्रिका को छोड़ कर तो चलिए दोस्तों जानते हैं घोडों के बारे में कुछ अमेजिंग कुछ नया हेलो फैप्स लवर्स मैं हूं निकिल और आप देख रहे हैं ओ फैप्स जहां आपको देश दुनिया और ब्रह्मान के कुछ अजीबों गरी तद्ध्यों के बारे में पता चलता है तो आईए सुरू करते हैं तक्षिन अफ्रिका के जंगलों में आज भी घोडे बहुत बड़े बड़े जुंडों में पाए जाते हैं एक जुंड में एक नर और कई मादाय रहती हैं अगर घोडों को किसी तरह का संकट महसूस होता है तो नर घोडे चारों और से मादाओ को घेर कर खड़े हो जाते हैं और दुस्मन का सामना करते हैं इधियास में घोडों पर लेखी गई पहली पुस्तक साली होत्र है जिसे साली हुत्र रिसी ने महाभारत काल से भी बहुत पहले लिखा था आज से करीब 6 करोड साल पहले के गोडो का कत केवल 14 एंच और वजन मातर 5.5 किलो होता था इसे इहोईपस कहा जाता था आज के गोडों के एक पंजे के मुकाबले इहोईपस के आगे वाले पैर में 4 उंगलियां और पीछे वाले पैर में 3 उंगलियां होती थी फाम तोर पर गोडों का जीवनकाल 25-30 वर्स का होता है परंतु इंगलेंड में 1760 में जन्मा एक गोडा 62 साल तक जिंदा रहा उसकी मिर्तियो 27 नमंबर 1822 को होई इस गोडे का नाम पोल्ड बिली रखा गया था गोडे के 62 साल मनुष्य के 173 साल के बराबर होते हैं गोडे का पहला साल मनुष्य के 12 साल के बराबर होता है दूसरा साल 7 साल के बराबर तीसरा साल 4 साल के बराबर और बाकी के 2,5 साल के बराबर होते हैं अगर आपको एक concept पूरा detail में समझना है तो हमें comment कीजिए हम इसके उपर एक और वीडियो बना देंगे दुनिया में गोडों की लगबक 160 नसले पाई जाती हैं इसमें अरभी घोड़ा सबसे अच्छा मान जाता है गोड़े अक्सर खड़े होकर ही सोते हैं लेकिन कभी कभी ये लेट कर भी सो जाते हैं जमीन पर रहने वाले सबी प्राणियों में से गोड़े की आँखें सबसे ब करने होते हैं एक अनुमान के अनुसार संसार में लगबक 6 करोड़ घोले मौजूद हैं घोले केवल नाक से सांस ले सकते हैं मुह से नहीं ऑस्ट्रेलिया में 1788 से पहले एक भी घोला नहीं था इसके बाद यहां के उपनेवेशी इस देश में गोला लेकर आए ऑस्ट्रेल को सबस्क्राइब करें